आप सभी का आज की इस कक्षा में स्वागत है। आज जो हमारा टॉपिक है वो new education policy 2020 है, जिसे नई शिक्षा नीति 2020 के नाम से जाना जाता है। आखिर इसकी आवश्यकता क्यों हुई, इसका महत्व क्या है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें इसे क्यों पढ़ना चाहिए, साथ ही आपका जो वर्तमान शिक्षा नीति है उस पर इसके क्या प्रभाव हैं, क्या इम्पैक्ट पड़ रहे हैं, बच्चों का विकास से इसका क्या संबंध है, ये सारी चीजों को हम समझते चलेंगे। सबसे पहले अगर हम इसके आने की डेट की बात करें, इसकी नीति की हम बात करें, तो याद रखिएगा हमारी जो पुरानी शिक्षा नीति थी उसमें कई प्रॉब्लम्स देखा गया। उस प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए क्या लाया गया, आपका न्यू एजुकेशन पॉलिसी लाया गया। हमेशा शिक्षा पर ध्यान दिया गया है। आप समझते आ रहे होंगे कि हमारे शिक्षा ने ही हमें क्या किया है, बनाया है। तो हमारा शिक्षा बेहतर हो सके इसके लिए समय-समय पर हमारे शिक्षा नीति पे परिवर्तन देखा गया है। इसलिए जो वर्तमान की शिक्षा नीति है उसमें भी कुछ परिवर्तन हमें देखने को मिले हैं और जो हमारी वर्तमान की शिक्षा नीति है उसे हम new education policy 2020 के नाम से जानते हैं। आप कुछ पॉइंट्स के माध्यम से समझेंगे कि आखिर यह कब आया और इसकी जरूरत हमें क्यों पड़ी। यहाँ ध्यान दीजिएगा, अगर हम इसके बात करें तो यह लागू कब हुआ, तो याद रखिएगा भारत सरकार द्वारा 29 जुलाई 2020 को इसे मंजूरी मिली। इसीलिए इसका जो पूरा नाम है वो क्या है, नई शिक्षा नीति 2020 या new education policy 2020 से कहते हैं, या हम कह सकते हैं nep 2020। आप देखते होंगे एग्जाम में हमेशा ये सवाल देखने को मिलते हैं। ये टॉपिक आपका निश्चित रूप से आएगा ही आएगा अगर आप टीचिंग की तैयारी कर रहे हैं तो। दूसरा पॉइंट है, यह शिक्षा नीति 34 वर्ष पुरानी राष्ट्रीय शिक्षा नीति, याद रखिएगा कौन सी शिक्षा नीति, यह शिक्षा नीति आपका जो 44 वर्ष पुराना है, 34 वर्ष जो पुराना शिक्षा नीति है उस पर केंद्रित किया गया है। सोचिए 34 वर्ष तक हमारी पुरानी शिक्षा नीति चली आ रही थी, लेकिन बहुत सारा इसका निगेटिव इम्पैक्ट देखा गया। हमारी जो पुरानी शिक्षा नीति थी उसमें बदलाव करना अनिवार्य था, इसीलिए लगभग 34 वर्ष बाद आपका नया शिक्षा नीति आया, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम नई शिक्षा नीति 2020 कहते हैं। पुरानी शिक्षा नीति क्या थी? पुरानी शिक्षा नीति थी आपकी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986। तो यहाँ पर दो सवाल आपको देखने को मिलते हैं। सबसे पहला सवाल, nep 2020 का पूरा नाम क्या है? दूसरा सवाल, किस पुरानी शिक्षा नीति को बदलकर नई शिक्षा नीति लाई गई? तो याद रखिएगा आपका जो शिक्षा नीति, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 था, उसको प्रतिस्थापित किया गया। ठीक।
किसके माध्यम से? आपके nep 2020 के माध्यम से। इसकी जगह और कितने वर्षों बाद आया तो याद रखिएगा ये आपका आया 34 वर्षों बाद, ये याद रखना है आपको, 34 वर्षों बाद 1986 से 2020 आप देखेंगे तो 34 वर्षों का हमें गैप देखने को मिलता है और यह नई शिक्षा नीति हमें देखने को मिलती है। यह नीति अंतरिक्ष वैज्ञानिक, याद रखिएगा, यह नीति अंतरिक्ष वैज्ञानिक के कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता वाली समिति की रिपोर्ट पर आधारित है। सबसे पहला सवाल, वैसे तो दो सवाल ऑलरेडी हमने देखा, दो तीन सवाल, फिर अगला सवाल अगर हम बात करें जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है, डायरेक्ट आपसे सवाल किया जाता है कि बताइए जो नई शिक्षा नीति है वो किसकी अध्यक्षता पर तैयार किया गया, तो याद रखना है आपको कौन, कस्तूरी रंगन, इनका नाम आप दिमाग में बैठा लीजिएगा। तो आपके जो के कस्तूरी रंगन है उनकी अध्यक्षता पर ये जो रिपोर्ट है उसे तैयार किया गया। कौन सा रिपोर्ट आपका दो nep 2020 है, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है या इसे हम नई शिक्षा नीति कहते हैं, उसका रिपोर्ट तैयार किया गया। इस नीति की घोषणा के साथ ही मानव संसाधन मंत्रालय का भी नाम बदला गया। आप लोगों ने पढ़ा होगा कि मानव संसाधन का नाम परिवर्तित करके शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया। पहले जो शिक्षा की बातें होती थी वो एक मंत्रालय संभालता था जिसे हम कहते थे मानव संसाधन मंत्रालय। फिर नई शिक्षा की नीति के साथ साथ हमारा जो मानव संसाधन मंत्रालय था उसका नाम परिवर्तित करके क्या रखा गया, उसका नाम परिवर्तित करके नई शिक्षा नीति रखा गया। तो ये बहुत ज्यादा अपने आप में इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में आपको रखना है। अगर हम आगे बढ़ें तो आगे बढ़ने से पहले एक बार हम देखेंगे कि ये जो पॉइंट्स हम पढ़े हैं उससे हमें क्या-क्या फैक्ट्स देखने को मिले। सबसे पहला फैक्ट, कलर चेंज कर लेते हैं हम। सबसे पहला फैक्ट है आपका, यह शिक्षा नीति जो है वो किसे परिवर्तित किया गया, तो हमारी जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति थी, कौन थी, राष्ट्रीय शिक्षा नीति, ध्यान देंगे, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986, इसे बदल कर क्या लाया गया आपका nep 2020 लाया गया। पहला फैक्ट nep 2020 जिसे हम न्यू एजुकेशन पॉलिसी कहते हैं, तो इसका नाम परिवर्तित करके क्या किया गया, इसे अपडेट किया गया जिसे हम nep 2020 कहते हैं। साथ ही दूसरा फैक्ट हमने इसी में ये समझा कि आपका जो नाम था मानव संसाधन मंत्रालय, उसका नाम परिवर्तित क्या करके क्या किया गया, तो उसका नाम परिवर्तित करके शिक्षा मंत्रालय किया गया। क्या किया गया, शिक्षा मंत्रालय।
ये हमने देखा। फिर हमने ये भी समझा तीसरे पॉइंट में कि किसकी अध्यक्षता में ये रिपोर्ट तैयार किया गया, तो के कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में तैयार किया गया, जो एक वैज्ञानिक भी है। ये चीजें हमने देखी। तो पॉइंट्स आपको क्लियर हुआ, तो ये सारे पॉइंट हमको क्लियर होने चाहिए। और याद रखिएगा, ये शिक्षा नीति कौन सी पुरानी नीति, कितने वर्ष पुरानी नीति को बदला, तो जो 34 वर्ष पुरानी नीति थी राष्ट्रीय शिक्षा नीति, उसे ही बदला गया। क्लियर हुआ? तो ये इंपॉर्टेंट है, देखते चलेंगे। अगर हम बात करें इसकी प्रमुख बिंदु, अब किसकी बात हो रही है, आपका जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है 2020, उसके प्रमुख बिंदु क्या क्या है, इस पर हम प्रकाश डालेंगे, इसे हम समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहला, स्कूली शिक्षा को, स्कूली शिक्षा संबंधी प्रावधान। आपका जो स्कूली शिक्षा संबंधी प्रावधान है वो क्या है, इसको समझेंगे। अब याद रखिएगा, जो new education policy है ना, वो शिक्षा पर जोर देती है, वो बताती है कि हमारी शिक्षा की पद्धति कैसी होनी चाहिए। जब आप पॉइंट्स देखेंगे तो आपको बहुत खुशी होगी कि वास्तव में ये नई शिक्षा नीति ने पढ़ाई का जो बोझ था, उस पढ़ाई के बोझ से बच्चों को क्या किया है, मुक्त किया है। तो समझेंगे। सबसे पहले नई शिक्षा नीति में five plus three plus three plus four को डिजाइन किया गया। तो नई शिक्षा नीति में five plus three plus plus four design वाले शैक्षणिक संरचना का प्रस्ताव किया गया, जिसमें 3 से 18 वर्ष की आयु वाले बच्चों को सम्मिलित किया गया। यहाँ पर भी आपको पॉइंट्स मिले। सबसे पहले डायरेक्ट आपसे सवाल बनेगा कि बताइए नई शिक्षा नीति जो 2020 है उसका फॉर्मूला क्या है। तो फॉर्मूला आपको बताना है कि इसका जो फॉर्मूला है वो five plus three plus three plus four है। तो फॉर्मूला भी आपको याद रखना है। ये भी ध्यान रखा आपने कि इसका नाम क्यों रखा गया। दूसरा, आपने पुरानी शिक्षा नीति का नाम याद रखना है, कितने वर्षों बाद आया ये भी याद रखना है, किसकी अध्यक्षता में रिपोर्ट तैयार किया गया ये भी आपको ध्यान में रखना है। साथ ही कि मंत्रालय का नाम बदल कर क्या रखा गया, तो आपका जो मंत्रालय था मानव संसाधन मंत्रालय, वो पुराना था, उसका नया नाम क्या रखा गया, शिक्षा मंत्रालय। तो ये चीजों को भी आपको ध्यान रखना है। दूसरा, इसमें क्या पॉइंट ध्यान रखना है कि इसमें 3 से जो 18 वर्ष के बच्चे होंगे उनको शामिल किया जाएगा। Five plus three plus three plus four में कौन से उम्र के बच्चे शामिल होंगे, तो 3 से 18 वर्ष के उम्र के जो बच्चे होंगे उनको शामिल किया जाएगा। ये बहुत ही अच्छा शिक्षा नीति है।
अगला पॉइंट है पांच वर्ष की फाउंडेशन स्टेज, तीन साल का प्री प्राइमरी स्कूल और ग्रेड वन टू, तीन वर्ष का प्री पेट्री स्टेज ग्रेड थ्री फोर फाइव, तीन वर्ष का मध्य या उच्च प्राथमिक चरण श्रेणी ग्रेड सिक्स सेवन एट और चार वर्ष का उच्च चरण ग्रेड नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व। अब हमें समझ में नहीं आ रहा ये क्या बोल रहा है, तो ध्यान दीजिएगा। आपने एक फॉर्मूला देखा, कौन सा, five plus three plus three plus four. जी हाँ स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो बात हो रही है इसी फॉर्मूले की बात हो रही है। सबसे पहले जो पांच वर्ष का फाउंडेशन स्टेज होगा उसमें बच्चों को क्या करेंगे, सबसे पहले इस पांच की बात हम करें, यहाँ पर हम देख सकते हैं सबसे पहले हमने फॉर्मूला लिखा, ठीक है, five plus three plus three plus four. अब हम जो पॉइंट लिखा है उसी के आधार पर चलेंगे, कलर चेंज कर लेते हैं। तो इस पांच का मतलब क्या है, इस पांच का मतलब है थ्री प्लस टू। अब थ्री प्लस टू का मतलब क्या है, तो अभी आपने देखा कि यहाँ पर लिखा है कि जो तीन साल का प्री प्राइमरी होगा, इसमें तीन साल का क्या होगा, प्री प्राइमरी होगा, है ना। इसमें बच्चा क्या करेगा, केजी वन टू जो कक्षा होती है ना वो पढ़ेगा और बाद में ये ग्रे पहली कक्षा और दूसरी कक्षा में जाएगा। इसका अर्थ ये है। यहाँ आपने फॉर्मूला देखा, ये देखिए स्टार्टिंग में ये जो तीन वर्ष में है इसमें बच्चा क्या करेगा, केजी वन टू जो बच्चे आंगनबाड़ी में होते हैं ना, बिल्कुल यहाँ से इनकी पढ़ाई शुरू हो जाएगी। साथ में ये जो दो का है, इस दो का मतलब है पहली कक्षा दूसरी कक्षा जो बच्चे पढ़ते हैं। तो ये हो गया, यहाँ दूसरी पहली कक्षा और दूसरी कक्षा, इस दो में बच्चे शामिल होंगे और इसमें बच्चा क्या होगा, आंगनबाड़ी में अपनी पढ़ाई करेगा। अब इस तीन का मतलब क्या है, इस तीन का मतलब है, यहाँ देखेंगे, इस तीन का मतलब है तीन वर्ष प्री पेट्री स्टेज, जिसे हम क्या कहेंगे, जिसमें हम कहेंगे कक्षा तीसरी चौथी पांचवी। इस तीन का मतलब क्या हो गया, कक्षा तीसरी चौथी पांचवी। यहीं पर हम देख लेते हैं, इसका मतलब हमने देखा आंगनबाड़ी में बच्चा रहेगा और कक्षा पहली और दूसरी देखेगा, पहली और दूसरी, ठीक है। हम लोग देखते हैं पहली दूसरी कक्षा में रहते हैं ना बच्चे, क्लास फर्स्ट क्लास सेकंड में। पहले हम क्या होते थे, छह वर्ष में एडमिशन लेते थे और पहली कक्षा दूसरी कक्षा में जाते थे, लेकिन अब बच्चों का तीन वर्ष पहले ही उसका क्या होगा, एडमिशन हो जाएगा। मतलब तीन वर्ष की उम्र में ही बच्चा विद्यालय जाना शुरू कर देगा, भले ही उसका अध्ययन क्या होगा, एक आंगनबाड़ी के स्तर पर होगा, बहुत ही स्मॉल जो लेवल होता है ना वहां पर से बच्चों को प्रारंभिक शिक्षा दी जाएगी। तो आपके आंगनबाड़ी के बाद वो जो शिक्षा होगी वो पहली दूसरी में होगी, फिर इसमें क्या होगा, इसमें बच्चा तीसरी चौथी और पांचवी में आएगा, फिर इस तीन में बच्चा छठवीं सातवीं आठवीं में आएगा, फिर यहाँ पर नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं आएगा। क्लियर हुआ? एक बार हम यहाँ पर लिखा है चार वर्ष का उच्च माध्यमिक ग्रेड। अब यहाँ पर एक बार हम देख लेते हैं, जैसे हम मान लेते हैं कि हमको नहीं समझ में आया तब की स्थिति में एक बार मैं और क्लियर कर दूं। इस पांच का मतलब हमने देखा कि पांच को पहले दो भागों में तोड़ा गया, थ्री प्लस टू में। इसमें बच्चा क्या होगा, पहली कक्षा में होगा, पहली कक्षा, ठीक, और दूसरी कक्षा, ये दो क्लास हो गया। इसमें क्या होगा, बच्चा आंगनबाड़ी में जो बच्चे जाते हैं वो शामिल होंगे, ठीक। फिर हमने देखा थ्री, इस थ्री का मतलब क्या होगा, इस थ्री का मतलब दूसरी के बाद बच्चा क्या करेगा, कक्षा तीसरी, चौथी और पांचवी। क्लियर हुआ। फिर हमने देखा था अगला तीन, इस तीन का मतलब क्या है, इस तीन का मतलब है कि बच्चा छठवीं, सातवीं और आठवीं में जाएगा। फिर हमने प्लस क्या देखा लास्ट में फोर, इस फोर का मतलब क्या होगा कि बच्चा नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं में जाएगा। क्लियर हुआ, ये चीजें इसमें शामिल होंगी। ये देखिए यहाँ पास आपका लिखा है ना। अब हम पॉइंट्स को रिपीट करेंगे तो और अच्छे से याद होगा। पांच वर्ष का की फाउंडेशन स्टेज, तीन साल का प्री प्राइमरी स्कूल और ग्रेड वन टू जिसमें कक्षा पहली दूसरी, फिर जब तीसरे दूसरी कक्षा तक पढ़ लेगा तो बच्चा क्या करेगा, तीसरी चौथी पांचवी में जाएगा। फिर जब बच्चा पांचवी तक पढ़ लेगा तो वो छठवीं सातवीं आठवीं में जाएगा, फिर नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं, मतलब इसमें बच्चा तीन कक्षा क्या कर रहा है, एक्स्ट्रा पढ़ रहा है। लेकिन ऐसा नहीं है कि पढ़ाई बिल्कुल सेम होगी, अब पढ़ाई का स्तर जो है वो थोड़ा चेंज कर दिया गया है, बच्चों के अनुसार कर दिया गया है। जो नई शिक्षा नीति है उसकी सबसे बड़ी विशेषता क्या है पता है, कि ये बच्चों पर बोझ नहीं डालेगा, यह बच्चों को बच्चों की रुचियों के अनुसार, जो रुचि होगी उन रुचियों के आधार पर पढ़ाएगा। तो समझेंगे कुछ और पॉइंट्स के माध्यम से। नई शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत, नई शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत एच एच आर ओ द्वारा बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक ज्ञान पर एक राष्ट्रीय मिशन की स्थापना का प्रस्ताव किया गया है। इसके द्वारा वर्ष 2025 तक कक्षा तीन तक के बच्चों के लिए आधारभूत कौशल सुनिश्चित किया जाएगा। बच्चा जिस चीज में क्या लेगा, रुचि लेगा, वैसे ही हम बच्चों को पढ़ाएंगे, उसे ही हम वैसा ही आगे बढ़ाएंगे, उसे उसी दिशा की ओर हम उसे दिशा निर्देशित करेंगे, उसके लक्ष्य की ओर हमें उसे पहुंचाएंगे।
भाषाई विविधता का संरक्षण। नई शिक्षा नीति में क्या किया गया है, जो बच्चों में भाषाओं की विभिन्नता पाई जाती है ना, जैसे बच्चे क्या करते हैं कि बच्चे अपने घर से जिस भाषा को लेकर जाते हैं उसी भाषा का प्रयोग करते हैं, लेकिन स्कूल में उन्हें रोका जाता है कि नहीं आप ये सब भाषा का प्रयोग नहीं करेंगे। लेकिन अब जो नई शिक्षा नीति है वो क्या करती है, नई शिक्षा नीति बच्चों से कहती है और कि आप जिस भाषा में बोलना चाहते हो, जिस भाषा में आप अपनी भावनाओं को प्रकट करना चाहते हो, बिल्कुल आप उसी भाषा का प्रयोग करोगे। मतलब बच्चों पर कोई रोक टोक नहीं लगेगा। ये क्या है, इस शिक्षा नीति की सबसे बड़ी विशेषता है। बच्चा जिस भाषा में विद्यालय में प्रवेश करेगा उसी भाषा को क्या मिलेगी, प्राथमिकता मिलेगी। टीचर अपना जो होगा सोर्स उस पर नहीं डालेगा, किसी प्रकार का बर्डन बच्चों को नहीं देगा। बच्चा जिस भी बोली में बोलना चाहे उसे हम बोलने देंगे। ये इसकी क्या है, पहली विशेषता है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, नई शिक्षा नीति 2020 में कक्षा 6 तक की शिक्षा में मातृभाषा, स्थानीय या क्षेत्रीय भाषा को अध्ययन के माध्यम के रूप में अपनाने पर बल दिया गया है। अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पर आपने जो फॉर्मूला देखा था five plus three plus three plus four, अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि यहाँ तक जो बच्चे होंगे ना, ये वाला और ये वाला और इसमें का एक हम ले ले तो यहाँ तक मतलब कक्षा छठवीं तक, कक्षा छठवीं तक हम क्या करेंगे, बच्चों पर उसकी जो भाषा होगी, उसकी जो स्थानीय भाषा होगी, उसका जो मदर टंग होगा, हम उसी में उसे कहने के लिए, पढ़ने के लिए कहेंगे, या बच्चा जिस भी जिसमें वो इंटरेस्टेड हो हम उसी के लिए बच्चों को कहेंगे। हम अपना कोई भी ज्ञान उस पर नहीं थोपेंगे, हम अपनी भाषा उस पर नहीं थोपेंगे। बच्चा जैसे समझना चाहता है, जैसे पढ़ना चाहता है वो पढ़ेगा। बस हमें क्या करना है, उसकी जो रुचि है उस रुचि को हमें वहां तक पहुंचाना है, उसे दिशा निर्देशित करना है। साथ ही इस नीति में मातृभाषा को कक्षा आठवीं और आगे की शिक्षा के लिए प्राथमिकता देने का सुझाव भी दिया गया है। उनसे बोला है कि कक्षा छठवीं तक ही नहीं बल्कि कक्षा आठवीं और बाकी की भी कक्षा में आप क्या करें, उन्हें दें। जैसे कोई बच्चा छत्तीसगढ़ी छत्तीसगढ़ी बोलते आया है तो उसकी किताबें ऐसा नहीं होना चाहिए कि इंग्लिश में हो या हिंदी में, अगर वो छत्तीसगढ़ी में पढ़ना चाहता है तो आप उसे छत्तीसगढ़ी में ही पढ़ाओगे। वो जिस भाषा में पढ़ना चाहता है आप उस भाषा में उसे अध्ययन कराओगे। स्कूली और उच्च शिक्षा में छात्रों के लिए संस्कृत और अन्य प्राचीन भारतीय भाषाओं का विकल्प उपलब्ध होगा। पॉइंट टू बी नोटेड क्या है यहाँ पास, स्कूली और उच्च शिक्षा में छात्रों के लिए संस्कृत और अन्य प्राचीन भाषाओं का विकल्प उपलब्ध होगा, परंतु किसी भी छात्र पर भाषा के चुनाव का कोई बाध्यता नहीं होगी। हम हमने पढ़ा ना, अभी देखा कि हम बच्चों पर भाषा का किसी प्रकार का भी जोर जबरदस्ती नहीं करेंगे, वो जिस भाषा में पढ़ना चाहेगा वो उस भाषा में पढ़ेगा।
अगला है फिजिकल एजुकेशन। इसका अर्थ ये है कि हम बच्चों को शारीरिक शिक्षा भी देंगे। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम उन्हें किताबी ज्ञान देंगे, हम उन्हें शारीरिक शिक्षा भी देंगे। अब ये सारी चीजें आ रही हैं, जैसे हम देख रहे हैं क्या इसमें शारीरिक शिक्षा, तो हमारा जो new education policy है वो क्या करता है, वो समग्र शिक्षा मतलब सभी प्रकार की शिक्षा पर क्या देता है, बल देता है। साथ ही जो विभिन्न प्रकार के भाषा है जिसे हम बहुभाषिता कह सकते हैं, उस पर भी ये क्या देता है, जोर देता है। तो आपका शिक्षा के साथ साथ क्या जरूरी है, आपका शारीरिक शिक्षा भी जरूरी है। अब शिक्षा का मतलब हमारी किताबों तक सीमित नहीं होगा, शिक्षा का मतलब विभिन्न सारे क्षेत्रों में होगा। ये जो विभिन्न क्षेत्र होते हैं उनमें भी ये सारी चीजें शामिल की जाएगी। जैसे आपका क्या है, ये स्पोर्ट्स वगैरह है, जरूरी नहीं है कि हर बच्चे क्या करें, आपका किताबें ही देखें, तो किताबों के अलावा बच्चे कुछ होते हैं जो आपके स्पोर्ट्स में बड़े इंटरेस्टेड होते हैं, उसमें कमाल कर जाते हैं, टॉप कर जाते हैं इंटरनेशनल लेवल पर, नेशनल लेवल पर। तो ये सारी चीजें क्या है, ये भी एक शिक्षा, एक एजुकेशन का माध्यम है। तो शिक्षा अब सीमित नहीं है, बल्कि ये क्या हो चुकी है, असीमित हो चुकी है, लिमिटलेस हो चुकी है, और ये समग्र शिक्षा होगी और बहुभाषिता पर जोर देगी। तो यहीं से आपके सवाल बनेंगे। आप जब आगे की कक्षा देखेंगे तो जब आप क्वेश्चन आपको मिलेगा टेस्ट में, तो आप तभी इन सबको क्या कर पाएंगे, टिक लगा पाएंगे। तो ये सब, सब चीजों को देखना जरूरी है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, विद्यालय में ये आपका जो nep 2020 है ना, उसके कुछ पॉइंट्स है, की पॉइंट्स है, इनको ध्यान दीजिएगा, सुनिएगा ध्यान से। विद्यालय में सभी स्तरों पर छात्रों को बागवानी, नियमित रूप से खेलकूद, योग, नृत्य, मार्शल आर्ट को स्थानीय उपलब्धता के आधार पर प्रदान करने की कोशिश की जाएगी, ताकि बच्चे शारीरिक गतिविधियों एवं व्यायाम आदि में भाग ले सके। याद रखिएगा, अब शिक्षा केवल कॉपी किताब तक सीमित नहीं रह गया है, बल्कि जो हमारा शिक्षा है, बच्चा जिसमें इंटरेस्टेड होगा, जैसे मान के चलिए पांच साल तक, है ना, पांच साल तक, छह साल तक हम बच्चों को क्या करेंगे, उनका जो स्थानीय भाषा होगा, उनका जो मदर टंग होगा, उस पर हम शिक्षा देंगे। साथ ही कक्षा छठवीं से बच्चा जिस फील्ड में इंटरेस्टेड है, हम उस फील्ड में उसे जाने देंगे। पहले क्या ऐसी शिक्षा नीति थी? नहीं थी। पहले ऐसा होता था कि अगर आपने इलेवेंथ में बायो ले लिया है तो आपका फिजिक्स केमिस्ट्री लेने का मन नहीं है, तब भी आपको पढ़ना पड़ेगा। लेकिन अब ऐसा नहीं है। अगर आप बायो के साथ कोई अदर सब्जेक्ट भी लेना चाहते हो तो आप बिल्कुल ले सकते हो। अगर आप संगीत में इंटरेस्टेड हो तो आपका प्रॉपर उसका एजुकेशन मिलेगा। अगर आप स्पोर्ट्स में इंटरेस्टेड हो, कराटे में, योगा में, तो उसमें आपको शिक्षा दी जाएगी। मतलब अब जो शिक्षा होगी वो बालकों के अनुसार, बच्चों के अनुसार होगी, इस पर किसी भी प्रकार का दबाव या जोर जबरदस्ती नहीं होगा। अब यहाँ पर अगर हम आगे पॉइंट्स पर ध्यान दें तो यहाँ पर लिखा है कि खेल कूद, योग, नृत्य, मार्शल आर्ट कोई भी हो, अगर बच्चा किसी चीज में इंटरेस्टेड है तो हम उसी क्षेत्र में उसको क्या देंगे, शिक्षा देंगे। हम बिल्कुल उस पर किसी चीज का ज्ञान नहीं थोपेंगे।
अब देखिए, अगर हम बच्चे बच्चे क्या कर रहे हैं, अगर बच्चे प्लांटेशन में इंटरेस्टेड हैं तो हम इस पर बागानी पर उन्हें शिक्षा देंगे। बागानी भी अपने आप में बहुत बड़ा एक कह सकते हैं एजुकेशन का माध्यम है, क्योंकि बागानी से क्या होगा, हमारा पर्यावरण स्वच्छ बनेगा, हमारा जो इन्वायरमेंट है, हमारा जो परिवेश है वो हरा भरा रहेगा। साथ ही हमारा जो कह सकते हैं जो संतुलन बिगड़ रहा है जलवायु का, मौसम का, वो निश्चित रहेगा, क्योंकि ये भी तो एक प्रकार की शिक्षा है। अगर हम बच्चों को पौधों का शिक्षा दे रहे हैं, बागवानी का शिक्षा दे रहे हैं, तो ये भी क्या एक प्रकार की शिक्षा है। अगला है कि अगर बच्चे खेलकूद में इंटरेस्टेड हैं तो आप जबरदस्ती उन पर क्या करेंगे, अपना ज्ञान नहीं थोपेंगे, उन्हें खेल से संबंधित आप शिक्षा देंगे। हाँ, ये ऐसा ही शिक्षा है, बच्चे जिसमें इंटरेस्टेड है हम उन्हें वैसा ही शिक्षा देंगे। अब ये सब बच्चे क्या हैं, ये सारे बच्चे योगा में इंटरेस्टेड हैं, तो इनका जो विषय होगा, इनका जो पढ़ाई होगा वो क्या होगा, इनका जो पढ़ाई होगा वो योगा होगा। जो बच्चा, मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ कि जो बच्चा जिसमें इंटरेस्टेड होगा हम उस फील्ड में उसे क्या देंगे, शिक्षा देंगे। अगला है कि बच्चे अगर नृत्य में इंटरेस्टेड हैं तो उन्हें प्रॉपर नृत्य का ट्रेनिंग दिया जाएगा, डांस का ट्रेनिंग दिया जाएगा। वो डांस का भी एक बहुत बड़ा कह सकते हैं एजुकेशन है। फिर डांस के भी बहुत सारे टाइप्स होंगे, वो सब स्टडी करेंगे। अब वो गया जमाना कि हम बच्चों पर जबरदस्ती चीजों को थोपा करते थे। new education policy वाकई में एक बहुत ही बेहतर कारक हो सकता है हम सभी के लिए, हम सभी के डेवलपमेंट के लिए, क्योंकि अब हम उस क्राइटेरिया से बाहर आ चुके हैं। लेकिन अब जो पीढ़ी आ रही है, जो न्यू एजुकेशन में शामिल होगी, वो अब क्या होगी, बेहतर होगी, साथ ही उनका विकास भी क्या होगा, बहुत अच्छे से होगा। तो विकास के स्तर पर इसको विशेष रूप दिया गया है, इसका विशेष महत्व रखा गया है किसका, आपके new education policy का, क्योंकि शिक्षा के बिना हर बच्चा अधूरा है। हम शिक्षा को केवल पुस्तकों तक सीमित रखते हैं, जबकि जो आपका शिक्षा होता है वो इंसान को बनाता है। और शिक्षा आप देख सकते हैं कि इसका रूप कितना सारा है, कितने प्रकार हैं शिक्षा के, तो यही है जो हमें बतलाता है। ये भी एक प्रकार का क्या हो रहा है, एजुकेशन हो रहा है, शिक्षा हो रहा है। अब ये बच्चे क्या है, आपके मार्शल आर्ट्स में ज्यादा इंटरेस्टेड है, तो इन्हें क्या मिलेगा, मार्शल आर्ट्स का ट्रेनिंग मिलेगा। कुछ बच्चे चित्रकला में माहिर होते हैं, आप देखते हैं कि आप ऐसे ही सामने खड़े रहेंगे और वो आपका डायग्राम बना देंगे, तो उस लेवल तक भी उन्हें क्या दिया जाएगा, ट्रेनिंग दिया जाएगा, अगर वो उस चीज में इंटरेस्टेड है तो। साथ ही कैसा भी ड्राइंग हो, अगर, अगर कोई भी फील्ड हो, ड्राइंग तो ठीक है क्योंकि ड्राइंग का एजुकेशन है, बच्चा किसी भी फील्ड में आगे बढ़ना चाहता है, इवन वो कंस्ट्रक्शन का काम करना चाहता है, वो किसानी भी करना चाहता है, तो उसे प्रॉपर स्वतंत्रता दी जाएगी, उसे वो शिक्षा दी जाएगी ताकि वो अपने लक्ष्यों तक पहुंच सके।
अगर बच्चा, ये तो बहुत ज्यादा फेमस है, आप सभी जानते हैं, ये यूट्यूब पे छाया हुआ बच्चा है, ये कोई सा गाना गाता है, मुझे गाना याद नहीं आ रहा है इनका, तो बहुत प्यारा गाना गाता है ये। तो अगर कोई बच्चा ना गाने में इंटरेस्टेड है तो आप क्या करेंगे, इन्हें गाने का ट्रेनिंग देंगे, इन्हें आप सिंगिंग एजुकेशन देंगे। क्लियर हुआ? अब कोई डाउट नहीं होगा। तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी वाकई में बहुत अच्छा है। अब हम कुछ क्वेश्चन करेंगे। पहला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति किस वर्ष लागू की थी, की गई थी? याद रखिए यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति किस वर्ष लागू की गई थी? तो याद रखिएगा, भारत में शिक्षा का महत्व रहा है, समय समय पर इसमें कई परिवर्तन किए गए थे। तो अगर हम बात करें कि किस वर्ष लागू की गई थी, तो भारत में सन उन्नीस सौ अड़सठ में क्या किया गया था, प्रथम शिक्षा नीति लाया गया था। हर समय इसका अपडेशन होता रहा और नई नई शिक्षा नीति आती रही। और अगर, अगर आपसे सवाल करें कि प्रथम शिक्षा मंत्री का नाम बताइए, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, आपको कवर करते हुए चलना है कि टॉपिक और कहाँ-कहाँ से सवाल कर सकता है। ठीक, तो प्रथम शिक्षा नीति कब लागू हुआ? तो प्रथम शिक्षा नीति आपका उन्नीस सौ अड़सठ में लागू हुआ। और आज जो हमने कक्षा देखा वो किसका देखा, नई शिक्षा नीति 2020 का। आपकी जो आ, क्या कह सकते हैं हम लोग, जो आपका पुराना शिक्षा नीति था उसमें कई ऐसे दिक्कतें थे जिसको दूर करने के लिए आपका नया शिक्षा नीति 2020 आया। और ये क्या पूछा है, भारत में प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति, तो वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ। और हम अभी अध्ययन किसको कर रहे हैं, रा, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का। तो ये हमारी नई शिक्षा नीति है। अगला क्वेश्चन है, कितने वर्षों बाद भारत में नई शिक्षा नीति 2020 की घोषणा की गई? तो हमने पढ़ा था कि 34 वर्षों के बाद क्या किया गया, आपका नया शिक्षा नीति आया। और वो पुराना शिक्षा नीति का सन क्या था वो आपको बताना है, क्योंकि पिछली कक्षा में मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। तो याद रखिएगा, 34 वर्षों बाद भारत में नई शिक्षा नीति आई। अगला सवाल है, नई शिक्षा नीति 2020 के मसौदा समिति ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन हैं? तो हमने देखा था कि नई शिक्षा नीति के अध्यक्ष कौन है, डॉक्टर के कस्तूरी रंगन है। इस चीज को ध्यान रखिएगा, ऐसे ही आपके जो सवाल हैं वो बनेंगे, तो इन सब चीजों का ध्यान रखना है। तो ये कौन है आपके, डॉक्टर के कस्तूरी रंगन है। इन्हीं की अध्यक्षता में क्या बना है, नई शिक्षा नीति 2020 बना। ये कौन है आपके, डॉक्टर के कस्तूरी रंगन जी हैं। अगला सवाल है, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को कैबिनेट की मंजूरी कब मिली? तो हमने देखा था 9 जुलाई नहीं, 29 जुलाई 2020 को इसे क्या मिली थी, मंजूरी मिली थी। तो ऐसे ही आपको फैक्ट्स भी ध्यान में रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, 29 जुलाई 2000, अच्छा ये पॉइंट है, 29 जुलाई 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को मंजूरी दी थी।
ये देखिए, जब नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई थी तो उस समय का ये कटिंग है। 2020 में बहुत हाहाकार मचा हुआ था जब हमारा नया शिक्षा नीति आया था। ये उसी न्यूज़पेपर का कटिंग है जिसमें आप देख सकते हैं, नई शिक्षा नीति भविष्य बनाने का महायज्ञ पीएम। बिल्कुल, जब पीएम आए थे तो इन्होंने शिक्षा पर विशेष काम किया। वास्तव में जब आप पुरानी शिक्षा नीति को देखेंगे और वर्तमान की शिक्षा नीति को देखेंगे तो आप पाएंगे कि दोनों में वाकई में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। पुरानी शिक्षा नीति थी जो पाठ्य पुस्तक को क्या बनाती थी, बोझिल बनाती थी, लेकिन अभी की जो शिक्षा नीति है वो रचनात्मक बनाती है, चीज़ों को इंटरेस्टेड बनाती है और बच्चों को खोजी प्रवृत्ति के साथ साथ लाइफ में सक्सेस होने का फॉर्मूला भी बताती है। अब बच्चा जो चाहे वो कर सकता है, बन सकता है और उसे सही दिशा भी मिल सकती है। लेकिन पहले की जो शिक्षा नीति थी, हमारा मन हो या ना हो, हमारी रुचि हो ना हो, हमें वो करना होता था। तो ये अपने आप में बहुत बड़ा बदलाव है और अभी की जो शिक्षा नीति है वो बहुत ज़्यादा बढ़िया है। तो ये नई शिक्षा नीति प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के अध्यक्षता में आया है। अभी भी हमारे देश के जो प्रधानमंत्री हैं वो कौन है? प्रधानमंत्री मोदी जी हैं। अभी भी वो कई शिक्षा पर काम कर रहे हैं। ये दूसरा आपका कटिंग है पेपर का। अब मातृभाषा में पढ़ सकेंगे बच्चे, एमफिल पाठ्यक्रम होगा बंद। एमफिल को बंद किया गया है, याद रखिएगा, जो पहले एमफिल हुआ करता था उसको बंद किया गया है। तो ये नई शिक्षा नीति की कुछ विशेषताएं हैं। ये कटिंग है, जब नया शिक्षा नीति, ये 2020 का कटिंग है, पुराना कटिंग है, तो इसे शामिल किया गया है। यहाँ पर एक पॉइंट लिखा है, फिजिकल एजुकेशन को बनाया गया जरूरी। याद रखिएगा, हम शारीरिक शिक्षा देख रहे थे ना, तो इसमें शारीरिक शिक्षा पर भी विशेष जो है विशेष जोर दिया गया। अब इसमें लिखा है H R D. H R D का मतलब क्या होता है? एच आर डी, जिसमें हम लोग क्या पढ़ रहे थे, मानव संसाधन मंत्रालय, उसका नाम बदलकर क्या रखा गया, शिक्षा मंत्रालय। वैसे ये आप लोगों को नहीं दिख रहा होगा, पर मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ, यहाँ पास लिखा है एच आर डी का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय रखा गया। तो ये सारी चीजें हैं। ये भी एक और कटिंग है। पहले जो आप लोग देखेंगे रिजल्ट तो उसमें टेन प्लस टू लिखा हुआ है। हम लोगों का जो रिजल्ट है, हम लोग जो टेंथ ट्वेल्थ दिए हैं उसमें ना ऊपर में लिखा है टेन प्लस टू, लेकिन अब जो रिजल्ट आएगा उसमें क्या लिखा होगा, अब उसमें लिखा होगा five plus three plus three plus four, ये होगा। पहले क्या था, twelve plus ten plus two था, अब ये चेंज हो गया है। तो यहाँ पर लिखा है ना, पीएम मोदी ने बताया क्यों खत्म कर दिया गया टेन प्लस टू का सिस्टम। तो टेन प्लस टू का जो सिस्टम था उसमें बहुत सारी कमियां थी, उन कमियों को दूर करने के लिए और एजुकेशन को बेहतर बनाने के लिए इसे खत्म किया गया।
अगला क्वेश्चन है, नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार वर्तमान 10+2 शैक्षिक मॉडल को एक नए शैक्षिक पाठ्यक्रम प्रणाली के आधार पर विभाजित किया गया है। वह नई शैक्षिक पाठ्यक्रम प्रणाली क्या है? क्या वो थ्री प्लस फोर प्लस ये तो नहीं है, हमने देखा है। फोर प्लस थ्री ये भी नहीं है, five plus four plus three ये भी नहीं है, five plus three plus four ये बिल्कुल सही है। तो आंसर क्या होगा आपका? ये वाला five plus three plus plus four. Formula आपको याद हो जाना चाहिए, five plus three plus three plus four, क्योंकि यहाँ से सवाल निश्चित रूप से बनेंगे ही बनेंगे, चाहे वो कैसा भी सवाल करे। ये फॉर्मूला लिखा है आपका five plus three plus four. अगला क्वेश्चन है, nep 2020 के अनुसार कितनी आयु वर्ग तक के बच्चों को शिक्षा के अधिकार कानून 2009 के अंतर्गत रखा गया है? तो याद रखिएगा कितने वर्ग के बच्चों को रखा गया है, तो हमने पढ़ा था कि 3 से 18 वर्ष के आयु वर्ग को बच्चों को शामिल किया गया है। किसके अनुसार? आपके nep 2020 के अनुसार। हमने पढ़ा था ना, अभी पॉइंट देखा था स्टार्टिंग में ही कि 3 से 18 वर्ष के जो बच्चे होंगे उनको क्या किया जाएगा, nep 2020 का जो शिक्षा है, nep 2020 का जो शिक्षा है उसमें शामिल किया जाएगा। अगला सवाल है nep 2020, आप देखिए nep 2020 से कितने सारे सवाल बन सकते हैं, यहाँ से आपका एग्जामिनर सवाल कर सकता है। तो nep 2020 में शिक्षक को किस कक्षा तक मातृभाषा, स्थानीय या क्षेत्रीय भाषा में पाठ पढ़ाने पर बल दिया गया है? तो याद रखिएगा किस कक्षा तक, तो हमने देखा था कि कक्षा 5 तक, ठीक है, हम देख रहे थे कि कक्षा 5 तक, मतलब आपका जब बच्चा स्टार्टिंग का फर्स्ट सेकंड थर्ड, जब ये स्टार्टिंग में प्राथमिक में रहेगा, फिर कक्षा पहली, दूसरी और ये तीसरी, ठीक है, चौथी और ये पांचवी, यहाँ तक बच्चों को क्या दिया जाएगा, शिक्षा दिया जाएगा। तो याद रखना है कक्षा छठवीं से बच्चा में क्या किया जाएगा, कक्षा छठवीं से बच्चा जिस चीज में इंटरेस्टेड होगा हम उसे उस फील्ड में आगे बढ़ाएंगे। और कक्षा 5 तक हम क्या करेंगे, उसकी जो शिक्षा होगी वो मातृभाषा स्थानीय भाषा में होगी, वो जिस भाषा का प्रयोग करता है उसी भाषा में उसका क्या होगा, शिक्षा होगा। कलरव कक्षा 5, यहाँ तक बच्चे अपनी भाषा का प्रयोग करेंगे, जिस बोली को आ, का वो घर में प्रयोग करते हैं उसी बोली में वो आपस में कन्वर्सेशन करेंगे। इससे अच्छा है ये, इससे एक फायदा है कि बच्चे ना एक दूसरे की भाषाओं का सम्मान करेंगे, साथ ही आपस में जुड़ेंगे और एक दूसरे की भाषा को समझेंगे और सीखने का भी प्रयास करेंगे। अगला सवाल है, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का लक्ष्य किस वर्ष तक 3 से 18 आयु वर्ग के प्रत्येक बच्चों को गुणवत्ता व समावेशी शिक्षा प्रदान किया जाएगा? समावेशी शिक्षा का मतलब क्या है, सभी के लिए समान शिक्षा। तो हमने कौन से सन तक देखा था, वर्ष 2025 तक।
इसका ये आंसर गलत है तो सही आंसर आपको कमेंट करना है। यहाँ पर लिखा है 2030, बिल्कुल चीजों को देखते भी चलेंगे। 2030 तक इसको क्या किया गया है, टारगेट किया गया है। यहाँ पर लिखा है ना 2000 और नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का लक्ष्य किस वर्ष तक, 3 से 18 वर्ष के आयु के बच्चों को गुणवत्ता व समावेशी शिक्षा प्रदान करना है, तो 2030 तक। यह आंसर क्या होगा यहाँ पास आपका 30 होगा। तो याद रखना है हमें, यहाँ तक चीजें आप लोगों को क्लियर हुआ। ये टॉपिक जो है नई शिक्षा नीति, ये भी बहुत ही अच्छा और बढ़िया टॉपिक है। इसके बहुत सारे कंटेंट अभी बाकी है जो हम अगली कक्षा में कवर करेंगे। तो यहाँ हमने समझा, क्या देखे हम कि जो हमारा शिक्षा नीति होगा जो 3 से 18 आयु वर्ग के प्रत्येक बच्चों को गुणवत्तापूर्ण व समावेशी शिक्षा प्रदान करना है, वो 2030 तक टारगेट किया गया है। जो 2025 है आप लोगों ने पढ़ा होगा, वो किसकी बात की जा रही है, वो कक्षा 3 की श्रेणी की बात की जा रही है, उसे आगे बढ़ाने की बात की जा रही है। तो कंफ्यूजन में नहीं रहिएगा, याद रखिएगा 3 से 18 आयु वर्ग के प्रत्येक बच्चों को गुणवत्तापूर्ण व समावेशी शिक्षा प्रदान करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है, तो वो रखा गया है 2030 तक। क्लियर हुआ? कल मिलेंगे हम इसी के आगे वाले भाग में, भाग 2 में। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।